नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देखिए, मैं आपको एक बहुत ही खास लोकेशन दिखाने जा रहा हूं और ये खास लोकेशन ना सिर्फ भारत के लिए है, बांग्लादेश के लिए भी है और चीन के लिए भी बेहद ही खास है। और जब मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा तो आप भी जान जाएंगे कि क्यों मैंने इसे इतना खास कहा है। सबसे पहले आप स्क्रीन पर देखिए बे ऑफ बंगाल। इसी बे ऑफ बंगाल में अगर आप चलेंगे तो ये पड़ता है क्षेत्र कॉक्स बाजार। इसी कॉक्स बाजार में थोड़ा और जूम इन करते हैं, ये देखिए, इसे कहा जाता है पीकुआ, इस क्षेत्र को। यहाँ पर एक बहुत ही खास चीज हो रही है। दरअसल यहाँ पर चीन बना रहा है एक नौसैनिक अड्डा, और ये नौसैनिक अड्डा कोई छोटा मोटा नहीं है। यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो चीन की state of the art technology है, काफ़ी बड़ा है। यहाँ तक कि यह कैपेबल है कि यहाँ पर चीन की जो न्यूक्लियर पनडुब्बियाँ हैं वो भी डॉक कर सकती हैं। और क्या कहकर चीन बना रहा है कि जी हम तो बस यहाँ पर लॉजिस्टिक के लिए हमारी नौसेना आया करेगी। लॉजिस्टिक मतलब कि चीन की अगर कोई नौसैनिक शिप या कोई पनडुब्बी अगर मान लीजिए कि यहाँ पर देखिए इस क्षेत्र में है, इस पूरे बे ऑफ बंगाल में है यहाँ पर, और उसके अंदर मान लीजिए कि रिफ्यूलिंग की ज़रूरत है, उसके अंदर जो क्रू है उसे खाने पीने की ज़रूरत है, तो वो यहाँ पर आया करेगी और अपना जो रिफ्यूलिंग वगैरह है करके जाया करेगी। चीन ने बस ये कहा है कि हम इसका ऐसे इस्तेमाल करेंगे, लेकिन चीन की इंटेंशन क्या है? उनकी इंटेंशन ये है कि हिंद महासागर में वो यहाँ पर भारत को घेरने की पूरी साजिश है, क्योंकि भारत के जो मेन पोर्ट है जैसे कि विशाखापत्तनम पोर्ट हो गया, सब इस पोर्ट की रडार में पड़ते हैं। ऐसे में चीन की चाल ये थी कि यहाँ पर जो उनका बेस है ना, इसकी मदद से वो बे ऑफ बंगाल में अपनी नौसेना की एक्टिविटी बढ़ा सकेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक ऐसा ठिकाना इन्हें मिल गया जहाँ पर ये आ सकते हैं, इनके पास बहाना है। कल को अगर ये ना होता और यहाँ पर चीनी शिप आती तो भारत पूछता कि आप यहाँ पर क्यों घुसे हैं, तो चीन के पास कोई जवाब ना होता। लेकिन अब जवाब है कि जी हम तो लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए बांग्लादेश जा रहे थे यहाँ से गुजरते हुए। ऐसे में चीन यहाँ पर भारत की जो डोमिनेंस है ना बे ऑफ बंगाल में, खत्म करना चाहता है। और भारत पर मान लीजिए कल को युद्ध हो जाता है, युद्ध की स्थिति बनती है, तो उस स्थिति में भी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भारत पर डाला जा सकता है। हालांकि आप कहेंगे कि जब ये भारत के लिए इतना बड़ा खतरा है तो भारत ने इसे रुकवाने के लिए कुछ किया नहीं, तो बहुत कोशिशें की, बहुत प्रेशर डाला बांग्लादेश पर, लेकिन बांग्लादेश नहीं हटा। क्यों? पहला कारण था कि बांग्लादेश के आज की तारीख में जो ज़्यादातर हथियार है लगभग 80 परसेंट तक वो चीनी मेड है। दूसरा बड़ा कारण है कर्ज। चीन ने भारी कर्ज दे रखा है बांग्लादेश को, इसलिए बांग्लादेश उस समय मना नहीं कर पाया। लेकिन अब भारत ने इसका तोड़ ढूंढ लिया है, वो है क्वाड। दरअसल भारत ने यहाँ पर बांग्लादेश को ऑफर दिया है क्वाड में आने का, और इसको बैकिंग मिल रही है अमेरिका से। अमेरिका पूरी तरीके से प्रेशर बनाए हुए है बांग्लादेश पर कि वो क्वाड में आ जाए। चीन ने यहाँ पर चेतावनी भी दी है बांग्लादेश को कि आप यहाँ पर क्वाड में मत चले जाना। क्यों? चीन को पता है कि जैसे ही बांग्लादेश क्वाड में आएगा, चीन के जितने भी प्रोजेक्ट हैं, मिलिट्री प्रोजेक्ट बांग्लादेश के अंदर, सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। चीन की जो डोमिनेंस है बांग्लादेश के अंदर पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। इसलिए उसने हाल ही में धमकी भी दी थी बांग्लादेश को।
लेकिन बांग्लादेश को पता है कि इस ऑफ़र को ठुकराना आसान नहीं है। क्यों? अगर भारत देता सिर्फ़ ऑफ़र तो शायद ठुकराया जा सकता था, लेकिन इसके पीछे कौन खड़ा है? अमेरिका। अमेरिका यहाँ पर पहले तो समझाएगा, फिर पैसे देगा, लेकिन जब भी नहीं माना तो अमेरिका सैंक्शन लगाकर, प्रतिबंध लगाकर बांग्लादेश की कमर तोड़ देगा। और आपको बता दूँ कि अमेरिका के प्रतिबंध बांग्लादेश पर बहुत इफ़ेक्टिव होंगे। क्यों? क्योंकि बांग्लादेश सबसे ज़्यादा क्या एक्सपोर्ट करता है? कपड़ा। और कपड़ा उसका कहाँ जाता है सबसे ज़्यादा? अमेरिका। अमेरिका को कुछ करना भी नहीं है, सिर्फ़ टैक्स बढ़ा देना है, बांग्लादेश के कपड़ों पर टैरिफ बढ़ा देना है, बांग्लादेश का बाज़ार धराशायी हो जाएगा। इसलिए बांग्लादेश फंस गया है कि अगर वो हाँ करा तब मरा, ना करा तब ज़्यादा मरा। इसलिए बताया जा रहा है कि बांग्लादेश आने वाले कुछ दिनों के अंदर क्वाड को ज्वाइन कर सकता है और अमेरिका भी बहुत ज़्यादा प्रेशर बना रहा है बांग्लादेश के ऊपर और इधर से भारत भी लगा हुआ है। हालाँकि अब आप मुझे कमेंट करके बताइए क्या भारत और अमेरिका की ये चाल कामयाब हो सकती है या फिर चीन एक बार फिर से बाजी मार ले जाएगा। कमेंट करके ज़रूर बताएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for video.